गुड इवनिंग बच्चों, कैसे हो? सर मज़े में हैं, डेट शीट रिलीज़ हो गई है और इस बार cbse ने बहुत बढ़िया डेट शीट आपके लिए बनाई है, भर भर के छुट्टियां दी है। पर एक थोड़ी सी लिमिटेशन है कि उन दिनों में गर्मी बहुत पड़ रही होगी, तो बेटा डर्मीकूल लगाना और पेपर दे देना, दिमाग रहेगा ठंडा और सर पे नवरत्न तेल भी लगा के जाना ताकि दिमाग सही ठंडा रहेगा। क्यों पूर्वी, सही कह रहा हूँ नहीं कह रहा हूँ? गर्मी कितनी होगी कि नहीं होगी?
जी सर।
तो जैसे कि मेरा आपके साथ डिस्कशन चल रहा था कि हमारा सिलेबस खत्म हो गया, फिर हमने टारगेट के तीन पेपर भी डिस्कस किए, उसके बाद मैंने cbse का पेपर डिस्कस किया। अब मैं आपके साथ एक नई सीरीज लेके चलूंगा आपके साथ टर्म टू के लिए, that is exclusive for term two. Term two में मेरा भी ऑब्जेक्ट है कि मैं अब आपको जैसे FINANCIAL ANALYSIS STATEMENTS की आपकी दस नंबर की किताब है, मैं आपको एक असाइनमेंट प्रोवाइड करूंगा। इस असाइनमेंट की जो पीडीएफ है वो मैं इसका लिंक शेयर कर दूंगा, जो कि ऑनलाइन वाले स्टूडेंट हैं, और जो मेरे पास ऑफलाइन है उनको मैं फिजिकल कॉपी दे रहा हूँ ये। और हम इन बाईस क्वेश्चंस को अगर हम कर लेंगे तो मैं गारंटीड करता हूँ आपको एक तो कॉन्फिडेंस बहुत आ जाएगा और आपका हाथ भी सेट हो जाएगा सब्जेक्टिव पेपर के लिए जिस पे जंग लग चुका है। और cbse ने मोर देन सफिशिएंट टाइम दिया आपके लिए। मैं आपको कहता हूं कि उन सात जो छः दिनों की छुट्टियां पड़ी हैं, पाँच दिन की छुट्टियां पड़ी हैं, उसमें हम पूरा सिलेबस फिर दोबारा से कर सकते हैं, क्योंकि आधा सिलेबस है। हम पाँच दिन में पूरा सिलेबस कर लेते थे जब हमारे पास कंप्लीट तेरह चैप्टर होते थे। अब तो फिलहाल हमारे चैप्टर ही कम है। तो अब मैं आपके साथ एक नया तरीके से लेके आया हूं आपके लिए कि मेरे को फोर्टी ऑन फोर्टी मार्क्स कैसे लेने हैं। मेरी जो छोटी मोटी जो गलतियां होती हैं, सिली जिसे मिस्टेक्स कहते हैं, जिसे मैं कहता हूं लापरवाहियां होती हैं, सावधानी हटी दुर्घटना घटी, इस चीज़ को हम और रिफाइन करेंगे कि हम अपनी सावधानियां इतनी जल्दी बढ़िया करेंगे कि हमसे दुर्घटना घटेगी ही नहीं, हम गाड़ी को इतना बढ़िया चलाएंगे। तो मैंने एक आपको शीट प्रोवाइड कर दी है जो कि ANALYSIS OF FINANCIAL STATEMENTS के ऊपर है। जो आपकी ANALYSIS OF FINANCIAL STATEMENTS की बुक है वो दस नंबर की है, जिसमें आपका टू मार्कर का क्वेश्चन है, सीएफएस का थ्योरी का हो सकता है, हो सकता है प्रैक्टिकल भी हो। एक आपका फाइव मार्कर क्वेश्चन और एक आपका थ्री मार्कर क्वेश्चन है, आइदर कॉमन साइज और कंपैरेटिव। ये जो मैं आपको शीट प्रोवाइड कर रहा हूं इसमें आपका दस नंबर का मसाला है, यानी कि पच्चीस क्वेश्चन में दस नंबर पक्के हैं। और अगर आपने ये ढंग से कर लिया मेरे साथ तो आपको मैं कहता हूं कि आपकी ये दस नंबर तो आपके खाते में क्रेडिट होंगे ही होंगे, बशर्ते तुम पढ़ने में लापरवाही ना करो, तुम कैलकुलेशन में गलती ना करो। तो चलिए, ये स्क्रीन पर आपके बेटा सवाल आ गया है और ऑनलाइन वालों को मैं कैसे प्रोवाइड करूं? ऑनलाइन वालों को मैं पीडीएफ भेज देता हूं इसकी, राइट। ऑनलाइन वालों को चलो पीडीएफ भी चल, मैं आपको क्लास के बाद भेज दूंगा। फिलहाल हम डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि स्क्रीन पर तो मैं आपको सवाल दिखा रहा हूं। पूर्वी सवाल आ रहा है बेटा ये
यस सर।
देखिए। अब हम पहले क्वेश्चन को फर्स्ट को डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन को हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो पढ़ो बेटा अपने सवाल को पढ़ो। अरे मेरा वो देखियो हाईलाइट वो कहाँ पड़ा है?
जल्दी आजा बेटा असीम। अरे इसका स्टाइलिश देखियो कहाँ पड़ा यार, वो मैंने कहाँ रख दिया, ये रहा, मिल गया। ये देखिए आपकी स्क्रीन पर ये रहा सवाल, question number one. M limited, a financial enterprises, had advance a loan of three lakh, invest rupees six lakh in the share of the other company and purchase machinery of nine lakh. It received a dividend of 70,000 on investment in shares. The company sold and machinery of a book value 79,000 at a loss of 10,000. Compute cash flow from investing activity. Right? आप लोगों ने सवाल पढ़ लिया बेटा? पार्थ शर्मा सवाल पढ़ लिया आपने?
Yes sir.
अब सबसे पहले मैंने आपको हमेशा बोला कि जो हम कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाते हैं उसमें हमारी दो तरह की कंपनी होती है, एक फाइनेंशियल और एक नॉन फाइनेंशियल। अगर सवाल में कुछ ना लिखा हो तो हम ये मानते हैं कि वो नॉन फाइनेंस कंपनी है, बट यहाँ पर ये कौन सी कंपनी है, अंडरलाइन द वर्ड, हम कीवर्ड इसके पहले डिस्कस करना चाहेंगे, फाइनेंशियल एंटरप्राइजेस। यानी कि फाइनेंशियल कंपनी कौन सी होती है, जैसे mutual fund company, banking company, right, it the example of financial enterprises. अब मुझे निकालनी है cash flow from investing activity. Cash flow from investing activity का मतलब होता है सेल परचेज ऑफ टेंजिबल और intangible assets, right Shruti Bansal, right Mayank Walia. अब हमें निकालनी है, क्या निकालना है हमें जानवी, हमें क्या निकालनी है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी। अब ये कंपनी कौन सी है, फाइनेंशियल एंटरप्राइजेस। तो आप ये बताइए, इन्होंने लोन दिया, एडवांस लोन दे दिया, दिया या लिया, दिया, एडवांस लोन दे दिया इन्होंने, तो ये इसकी ऑपरेटिंग एक्टिविटी होगी कि नहीं होगी? यस और नो ऋषित कत्याल बेटा, पूर्वी जैन, रिया सिटी समझ में आ रहा है?
Yes sir.
पावन नंदा कैमरा ऑन कर, फर्स्ट सिंगल कैमरा ऑन कर।
कर रहा हूँ सर।
हर्षित, और तो नहीं करनी है कैमरा ऑन तो क्लास से बाहर हो जा अपने आप।
कर रहा हूँ।
इधर देखो, तो इसका मतलब ये एक्टिविटी आपकी कौन सी एक्टिविटी है, ऑपरेटिंग है, right.
Operating activity.
उसके बाद आपने छह लाख रुपए शेयर्स में इन्वेस्ट करा, तो financial company, mutual fund company जो इन्वेस्ट करती है शेयर्स में, वो भी क्या हो गई, ऑपरेटिंग एक्टिविटी हो गई कि नहीं हो गई? यस और नो पार्थ शर्मा।
Yes sir.
अब आपने ये जो मशीनरी खरीदी, ये नाइन लाख का आउटफ्लो, ये आपकी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी होगी कि नहीं होगी? ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट होगा कि नहीं होगा? ऋषित मयंक वालिया समझ में आ रहा है? हाँ सर ये भी होगा। एंड डिविडेंड रिसीव हुआ, ये भी क्या है आपकी ऑपरेटिंग एक्टिविटी, क्योंकि फाइनेंशियल एंटरप्राइजेस है, राइट। समझ, सबको समझ में आ रहा है? पार्थ पूर्वी समझ में आ रहा है बेटा?
Yes sir.
उसके बाद आ जाइए, the company sold and old machine of book value 79 at a loss of 10,000। ये आपकी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है क्योंकि आपने फिक्स एसेट्स को सेल करा है। अब कितने का सेल किया, आपकी बुक वैल्यू 79 थी, अगर आप 79 का माल 10,000 लॉस पे बेचेंगे तो आपको हम क्या बना रहे हैं, कैश फ्लो बना रहे हैं, तो आपको कितना कैश रिसीव होगा,
Sixty nine thousand.
69। ये मेरा कैश का इनफ्लो हो गया कि नहीं हो गया? तो हमारी ऑन एन एवरेज दो आइटम आई, एक ये आउटफ्लो और एक ये इनफ्लो। बताओ बच्चों सवाल समझ में आ गया कि नहीं आ गया? रिया सेठी,
Yes sir.
चलिए, हाँ जी सर समझ में आ गया। अब मैं सवाल को करता हूँ। ये हमारा आज का टॉपिक है, क्या है सर? ये हमारी टर्म टू की हमारी क्या है, रिवीजन क्लासेस हैं ये। पूर्वी जैन, ये तरीका ठीक है बेटा, या आप बताओ कोई और एडवाइस आपकी तरफ से हो कि ये तरीका ठीक है, या जो मेरे ऑफलाइन यहाँ बच्चे बैठे हैं कि सर ये चैप्टर वाइज ऐसी रिवीजन सही रहेगी,
Yes sir. Yes sir.
Right? तो आप अपनी अपनी कॉपियाँ खोलिए, पेन खोलिए। सभी ऑफलाइन ऑनलाइन बच्चों से मैं ये गुजारिश करूंगा कि सब अपनी कॉपियाँ और पेन लेके बैठेंगे और वर्कशीट आपको पता लग गई, आप वर्कशीट लिखेंगे। टर्म टू की ये वर्कशीट नंबर, मैं नंबर नहीं कोई दे रहा, ये किसके ऊपर बेस्ड है, ये हमारी कैश फ्लो और मतलब आप ये लिखो एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे बेस्ड है, ये एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे बेस्ड है, राइट पावन नंदा?
हाँ जी सर।
तो क्वेश्चन नंबर वन ये रहा मेरी स्क्रीन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर वन का आंसर आप लिखिए यहां पर, cash flow from investing activity, cash flow from investing activity, यही निकालना है हमें श्रुति, राइट? राइट, परफॉर्मा बन गया सबका, ऋषित बन गया। चलिए फिर दोबारा सवाल पे चलते हैं हम। परचेज ऑफ मशीनरी लिखिए, परचेज ऑफ मशीनरी यहां लिखिए, purchase of plant and machinery, bracket में आपको मैं एक चीज और बता रहा हूं, जैसे ही यहां पी लिखेंगे, जैसे ही यहां पी लिखेंगे आपके दिमाग में पी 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 बज जानी चाहिए। पी का मतलब परचेज, पी का मतलब आउटफ्लो, क्योंकि आप मेजर गलती करते हो कि आप अमाउंट तो निकाल लेते हो, इसे ब्रैकेट में लिखना बंद कर देते हो, भूल जाते हो, इसकी वजह से आपका आंसर गलत आ जाता है। फिर आप आके बाहर आके चीखे मारते हो, शिट यार, ओ बे परचेज को ब्रैकेट में लिखा ही नहीं था मैंने, और वहीं तुम्हारी लंका ढह जाती है, राइट? तो जैसे ही पी लिखोगे, इधर देखो, जैसे ही पी लिखोगे पहले ब्रैकेट डाल लो, ऐसे पहले ही पी लिखते पीपी बज जानी चाहिए दिमाग में तुम्हारे। कितने की पीपी बज गई? नौ लाख की। Very good Janvi, is it clear? हाँ जी पूर्वी क्लियर है? रिया सेठी,
Yes sir.
स्पर्श सिंगल।
Yes sir.
दूसरा क्या है? Sale of old plant and machinery. 79 का आपने बुक वैल्यू की चीज दस हजार घाटे पे बेची, तो इसका मतलब आपको कितने मिल गए? 69। ये दो ही एक्टिविटी आनी थी, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा आपका? एट लाख थर्टी वन माइनस का आ गया। अब जब माइनस का आता तो क्या लिखते हैं? Cash used in investing activity.
Use in investing activity.
लिखिए आप cash used in investing activity, cash used in Investing activity. Is it clear? बताओ इस पहले सवाल में किसी को कोई डाउट? सर एक बार सवाल को दिखा दीजिए आप, ये देख लीजिए आप, एक बार सवाल को देख लीजिए आप, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, जो ऑनलाइन वाले हैं मैं इनको पीडीएफ भेज रहा हूं अभी। पार्थ समझ में आ गया बेटा?
यस सर, ये वाला।
दूसरा सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पर, give the meaning of cash equivalent for the purpose of preparing cash statement. Cash equivalent का मतलब होता है which is highly liquid investment which are easily convert into cash with the period of 90 days और लेस विद इनसिग्निफिकेंट रिस्क। ये आप थ्योरी का पेपर में पढ़ लेना, right. And the example of, example of cash equivalent, commercial paper, treasury bill, current investment, marketable security. Cash in hand नहीं, cash in hand, cash in hand जो होता है वो कैश का पार्ट होता है। क्या इसने क्या बोला है? कैश बोल, कैश इक्विवेलेंट बोला है, उसने कैश नहीं बोला। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट होता है, तो कैश का मतलब होता है cash in hand, demand deposit with bank. Cash equivalent मतलब which is highly liquid investment which are easily converted to cash with a period of 90 days और less with the insignificant risk, right बेटा Riya? And the example of cash equivalent मतलब treasury bill, commercial paper, treasury bill, commercial paper and marketable security और करंट इन्वेस्टमेंट।
Yes sir.
Is it clear? ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ चलिए। क्वेश्चन नंबर 3 में बेटा एक मैं आपको जो पीडीएफ भेज रहा हूं वहां पर ये ईयर चेंज करो, यहां पे मिसप्रिंटिंग हो गई है। यहां पर जो ईयर आएगा वो आएगा मार्च 2022 और 18 की आएगा 2021। ये आप कैलकुलेशन कैल-, आ, वो कट ठीक कर लीजिए, टाइप टिपिकल है। अरे भाई 20, 21, 21 इसमें सीधे दे रखे हैं ना ये, हम तो जैसे जो दिए हैं वैसे लिखेंगे ना। यहां देख, इधर देख, तुझे क्या बनानी है? कंपैरेटिव स्टेटमेंट पीएनएल बनाना है। हमेशा हमेशा मैंने तुम्हें क्या बोला, नॉर्मल सवाल जो होता है उसमें करंट ईयर पहले लिखा होता है, प्रीवियस ईयर बाद में। भाई एग्जामिनर तुम्हारी प्रेजेंस ऑफ माइंड भी तो चेक कर सकता है। वो यहाँ पर पहले इसने यहाँ पे क्या कर दिया, यहाँ पर इधर देख मयंक, प्रीवियस ईयर, ये क्या हो गया बेटा? क्या एग्जामिनर तुमसे इतना भी तुम्हारा नहीं देख सकता कि तुमने रेक्टिफिकेशन की बात है कि भैया हमेशा प्रीवियस ईयर, हालांकि जो एज पर लॉ, एज पर जो लॉ है, जो करंट ईयर पहले होना चाहिए, प्रीवियस ईयर बाद में होना चाहिए। पर आपने देखा कई बार cbse जो करती है ईयर सीधे दे देती है, तो आपको वो चेक करना चाहता है कि बच्चे को सवाल पढ़ना भी आता है कि नहीं पढ़ना आता। इज इट क्लियर पूर्वी?
Yes sir.
बस ये इतनी आंख मीची और बस लग गए, लगा दो यलगार, चलो पढ़ लेना आपने कि प्रीवियस ईयर कहाँ है, करंट ईयर कौन सा है, लिखना है हमेशा आपने प्रीवियस ईयर और करंट ईयर, राइट रिया सेठी?
Yes sir.
और मुझे क्या बनाना है? Comparative statement of P and L. तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, सबसे पहले मैं परफॉर्मा बनाऊंगा, परफॉर्मा बनाऊंगा, परफॉर्मा में लिखूंगा comparative statement of P and L. फिर मैं लिखूंगा, चलिए आप मेरे साथ परफॉर्मा बनाइए, चलिए आप मेरे साथ परफॉर्मा बनाएंगे। क्वेश्चन नंबर तीन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्वेश्चन नंबर थ्री लिखिए आप मेरे साथ, लिखिए आप comparative, comparative statement of, comparative statement of profit and loss, comparative statement of P and L. भैया मैं क्लास में हूं, कोई इमरजेंसी अर्जेंट है तो बताओ। राइट सर राइट। पर्टिकुलर लिखो बेटा, पर्टिकुलर, यहां लिखिए प्रीवियस ईयर, यहां लिखिए करंट ईयर, यहां लिखिए एब्सोल्यूट चेंज, एब्सोल्यूट चेंज, और यहां लिखिए आप absolute percentage, absolute change, absolute percentage. सभी बच्चे मेरे साथ कॉपी पे लिखेंगे क्योंकि तुम लोगों को आदत नहीं है लिखने की। सर इसका अमाउंट पीरियड भी लिख लो, बीस इक्कीस इक्कीस बाईस, यहां लिखो बीस इक्कीस, यहां लिखो इक्कीस बाईस, राइट। हाँ जी पूर्वी जैन समझ में आ रहा है
Yes sir.
बेटा? ये इसलिए हाथ से लिखवा रहा हूं कि ये चैप्टर जितना इजी है, जितना ये छोटा है उतना ही खोटा है। कारण ये कि तुम्हें लगता है हमें बहुत कुछ आता है, पर कैलकुलेशन तुम करते नहीं हो, निकम्मे हो चुके हो तुम, बिल्कुल ही निखत हो चुके हो। कोविड की वैक्सीन लगाने के बाद भी तुम्हारे में इम्यूनिटी जो है तुम्हारा अभी बूस्ट नहीं हुआ है पढ़ाने के लिए, वो वैसे बूस्ट हो गया है। अभी आपकी फेयरवेल हो जाएगी उसके लिए बूस्ट हो जाएगा, अभी आपने घूमने जाना है उसके लिए बूस्ट हो जाएगा, पढ़ाई के लिए तुम अभी ऐसे ही हो, पढ़ाई के लिए तुम ऐसे पुष्पा बने हुए हो, तो मुझे तुमको पुष्पा से झुष्पा बनाना है तुम्हारे को। चलिए लिखिए यहां पर revenue from operation, revenue from operation. Sir कितना था रिवेन्यू? देखो इधर देखो, प्रीवियस ईयर कितना था, छह लाख और पांच लाख, सीधे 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 दे रखे हैं। लिखिए छह लाख पांच लाख, लिख लिया ये। अरे यार ये जीरो क्यों उड़ जाती है, पांच लाख। अब आ जाओ यहां पर अदर इनकम, अदर इनकम देखते हैं है कि नहीं है। ये देखिए स्क्रीन के सामने अदर इनकम, इधर देखो बेटा ऑनलाइन वालों, other income percentage of revenue from operation, percentage of revenue, तो इसका कितना हो जाएगा प्रीवियस का ट्वेंटी, दोनों का ट्वेंटी ट्वेंटी है, दोनों का ट्वेंटी ट्वेंटी है, हाँ सर है, तो लिखिए आप ट्वेंटी कितना हो जाएगा इसका, इधर देख ट्वेंटी कितना हो जाएगा, एक लाख बीस हजार, फाइव लाख का ट्वेंटी परसेंट कितना हो जाएगा, वन लाख। कोई डाउट यहां तक? ये आपका क्या आ गया, ये आ गया आपका ए आ गया, that is total revenue, total revenue आ गया, यस और नो। ये कितना आ गया, सेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, अरे भाई ये दो क्यों उड़ जाता है, ये आ गया आपका, कोई डाउट ऋषित कत्याल? ये आपका क्या हो गया, टोटल रिवेन्यू हो गया जानवी, टोटल रिवेन्यू हो गया पावन नंदा,
सर हो गया मेरा।
हो गया। चलिए अब हम सवाल की तरफ चलते हैं। उन्होंने बोला अब आ जाओ एक्सपेंस, एक्सपेंस की सीक्वेंस क्या होती है, छत पर चढ़ी एक फीमेल दबंग ऑफिसर। अब यहां पर एक्सपेंस के नाम पर एक ही आइटम दे रखी है, that is E, that is employee benefit expenses. बड़े ध्यान से सवाल को पढ़ना है, एग्जामिनर तुम्हारे से गलती कराने की कोशिश करेगा। देखिए यहां पे क्या लिखा है, यहां पर सभी बच्चे मेरे बोर्ड की तरफ देखेंगे ऑनलाइन वाले, employee benefit percentage of total revenue, total revenue means revenue from operation plus other income if any, right बेटा पूर्वी?
Yes sir.
यहां अगर आपने वही हबड़ दबड़ कर रखी है, यहां सावधानी हटेगी, दुर्घटना घट जाएगी। तुम क्या कर दोगे, तुम छह लाख का फोर्टी परसेंट ले जाओगे, ले जाओगे नहीं ले जाओगे? यस सर, हम तो कर ही यही रहे थे। पावन नंदा, तूने रिवेन्यू ऑपरेशन का लिया था या टोटल रिवेन्यू का लिया था?
तो मैंने टोटल कर लिया था, मैंने पढ़ लिया था।
वेरी वेरी गुड, फोर्टी। और एक भी देखो दोनों साल की परसेंटेज अलग अलग है, एक का फोर्टी और एक का थर्टी है। चलिए सर फोर्टी और थर्टी, ये बताइए यहां पे आ गए, बी आ गया आपका एम्प्लॉय एक ही है तो मैं यहां पे लिख दूं employee benefit expenses, employee benefit expenses कितना था? Very good very good, Shruti Bansal ने बहुत बढ़िया जवाब दिया टू फोर्टी एट, मेरे लिए कैलकुलेशन थोड़ी इजी कर दी। ये कितना आ गया वन एटी, राइट, ये आ गया रिया सेठी, ये आ गया।
Yes sir.
अब आपके पास एक्सपेंसेस की एक ही आइटम थी तो आपको दोबारा से टोटल करने की जरूरत नहीं है। ओहो, अबे तू कहाँ जा रहा है सर, मेरे को आपने हिला दिया, ये लो यहां तक आ गया। अब ये क्या आ गया, प्रॉफिट,
आफ्टर टैक्स नहीं sorry, profit before tax, before tax.
अबे आफ्टर टैक्स नहीं before tax, Profit बिफोर टैक्स। बताइए कितना आ गया ये? सेवन ट्वेंटी में से
तो फोर थर्टी टू और four lakh twenty thousand.
Four lakh
Four thirty two.
Four lakh thirty two thousand, ये कितना आ गया?
Four twenty.
Four twenty. Yes और नो? पार शर्मा देखो सामने समझ आ रहा है, असीम पराशर समझ में आ रहा है?
Yes sir.
उसके बाद देखिए सवाल की तरफ देखिए, उसके बाद टैक्स रेट कितना है? दोनों ही केसेस में फिफ्टी फिफ्टी है, दोनों ही केस में फिफ्टी फिफ्टी है। जो profit after tax before tax के बाद आपका टैक्स लगेगा वो कौन से अमाउंट पे लगेगा? कई बार सब आप समझते हो कि रिवेन्यू ऑपरेशन लगता है, नहीं, प्रॉफिट जो टैक्स लगता है वो प्रॉफिट पे लगता है, वो रिवेन्यू पे नहीं लगता। और जो प्रॉफिट आता है वो क्या आता है? Revenue minus expenses. Is it clear Riya Sethi?
Yes.
तो आपका टैक्स कितना हो जाएगा? इधर देख, लेस टैक्स किसका फिफ्टी परसेंट निकालोगे, इसका बिफोर प्रॉफिट बिफोर टैक्स का कितना आ गया? दो लाख सोलह हजार, दो लाख दस हजार। इसके बाद ये फिगर आपकी क्या आ जाएगी? Profit, profit after tax, that is profit after tax two lakh sixteen thousand, two lakh ten thousand. बताइए ये परफॉर्मा बन गया आपका, पहले बताओ ये परफॉर्मा बन गया पावन नंदा।
हाँ जी सर।
उसके बाद आपने क्या करना है, आपको पता है ये ए होता है, ये बी होता है, ये क्या होता है? बी माइनस ए। आपको मैंने हमेशा ये बोला बी माइनस ए अगर नेगेटिव आएगा तो आपको उसे ब्रैकेट में लिखना पड़ेगा, आपको उसे ब्रैकेट में लिखना पड़ेगा। तो एब्सोल्यूट चेंज क्या हो जाएगा? Five lakh minus six lakh, that is bracket लगाना है। अगर ब्रैकेट नहीं लगाओगे तो एग्जामिनर तुम्हें ब्रैकेट कर देगा वो। मेरी बात समझ में आ रही है पूर्वी जैन? वन लाख, ये कितना आ गया ब्रैकेट में, ये कितना आ गया ब्रैकेट में वन ट्वेंटी, ये कितना आ गया ब्रैकेट में वन लाख एट थाउजेंड, सारे ब्रैकेट में आ रहे हैं, वाह जी वाह। ट्वेल्व थाउजेंड ब्रैकेट में, सिक्स थाउजेंड ब्रैकेट में, सिक्स थाउजेंड ब्रैकेट में, ये आ गया। अब आपको पता है इस एंड, इस वाली जो आइटम को किससे डिवाइड करते हैं? प्रीवियस ईयर फिगर से। तो ये वन बाई सिक्स क्या हो जाएगा? सिक्स सेवन क्या ब्रैकेट में, राइट? रिया सेठी समझ में आ रहा है क्या चीज?
Yes sir.
वन बाई सिक्स यार, वन बाई सिक्स का मतलब सोलह point this divide by this into hundred, ये कितना हो जाएगा? Twenty divide by one twenty, also one six, sixteen point six seven percentage bracket में, ये क्या हो गया वन ट्वेंटी, ये भी क्या हो जाएगा? भाई एग्जामिनर बड़ा बढ़िया था, उसने तुम्हारे पर बड़ी दया कर दी है। ये कितना आ जाएगा?
One zero eight divide by two eighty eight, बताओ कितना आ रहा है ये? वन जीरो एट, ऋषित नहीं समझ में आ रहा क्या? अब बेटा फिगर तो पेपर में ऐसे ही आएगी, फिगर तुम्हारे को लड्डू वाली थोड़ा देगा। अब भाई कॉलेज में तुमने घूमना है, कैंटीन के समोसे खाने हैं, तो इतनी जल्दी ऐसे थोड़ा समोसे खा लोगे तुम।
Sir thirty seven point five.
बताइए कितना आ रहा है पावन नंदा?
Sir thirty seven point five.
37.5 Janvi ढल का जवाब आया 37.5, ब्रैकेट में लिख दूं, वेरी गुड। ये कितना आ गया? ये कितना आ रहा है बताओ आप, बताओ बेटा, तू भी तो निकाल कुछ, कैलकुलेटर थोड़ा ना वहां पेपर में मिलेगा तेरे को। कितना? बारह बटा चार, बारह हजार बटा बारह हजार को डिवाइड करो ना फोर थर्टी टू से। अबे कैलकुलेटर से नहीं करना यार।
Sir two point seven eight.
Two point
Seven eight.
Two point seven eight bracket में बारह हजार divide by four thirty two. एक मिनट मैं देखता हूँ पावन नंदा क्या जवाब आ रहा है। बारह हजार डिवाइड बाई चार लाख बत्तीस हजार, टू पॉइंट सेवन सेवन, ठीक है, सेवन एट तो आ रहा है,
Sir उसका भी नीचे का भी टू पॉइंट सेवन एट ही आएगा।
उसका भी कितना आ रहा है? टू पॉइंट सेवन एट परसेंटेज, और ये भी क्या आ रहा है बताइए। ये बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? पूर्वी जैन, प्रिया सेठी, अरे बातें मत करो भाई।
Yes sir.
Yes sir.
Mayank Walia समझ में आ गया? तीन नंबर फ्री के हैं भाई, कैलकुलेशन तो करनी है। बस ये ध्यान रखना बेटा, पूर्वी एक बात ध्यान रखना, अगर ब्रैकेट में है तो ब्रैकेट माइनस का, अगर बी माइनस ए आया तो उसे ब्रैकेट में लिखना है आपने, आइटम को भी और परसेंटेज को भी। Priya Sethi, is it clear?
Yes sir.
चलिए अब हम सवाल करते हैं तीसरा, सॉरी चौथा नंबर सवाल। सर चौथा नंबर सवाल किसका है? कैश फ्लो। ओहो, कंप्लीट कैश फ्लो बनानी है फ्रॉम द, अरे नहीं मैं करा के जाऊंगा, अभी आधा घंटा नहीं हुआ, तुम्हारी बैंड बज रही है, अभी एक हफ्ते के बाद तो क्लास ले रहा हूं मैं। ये मैं कराऊंगा, एक सवाल कराता हूँ, यही करा दूं, पंद्रह मिनट में हो जाएगा बेटा ये सवाल। ये देखो तुम्हारे को पेपर में मिलेंगे इसके दस मिनट, अभी फिलहाल पंद्रह मिनट लगेंगे, हो जाएगा। तो चिंता क्यों कर रही है, प्रैक्टिस करोगे तो क्या नहीं होगा। इधर देखिए, चलिए सवाल को पहले हम डिस्कस करते हैं। इधर देखो, कंप्लीट कैश फ्लो स्टेटमेंट बनानी है। मैंने आपको हमेशा क्या बोला, कैश फ्लो स्टेटमेंट का सवाल है। इधर देख श्रुति बेटा, सभी देखेंगे, ये मेरी स्क्रीन पर सवाल है और आपको पता है मैंने आपको क्या बोला। इधर देख श्रुति, ये नंबर वन पॉइंट लिखा हुआ है रिजर्व एंड सरप्लस के सामने, तो जो डिसीजन होगा इसके नीचे नोट्स टू अकाउंट लिखे होंगे, इसके नीचे नोट्स टू अकाउंट लिखे होंगे, उससे हम डिटेल चेक करेंगे। हम यहाँ से सीधा डायरेक्ट फिगर को यूज नहीं करेंगे, राइट। फिर आप उसके बाद देखिए कि क्या इसके सवाल में कोई हमें एडजस्टमेंट दे रखी है।
कितनी, एक दी हुई है, दो दी हुई है? वेरी वेरी गुड। हमें ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर की एक एडजस्टमेंट दे रखी है, तो हम यहाँ पे डिबेंचर पे क्या करेंगे, ये मेरा डिबेंचर रहा, इस डिबेंचर के नीचे मैं स्टार लगा दूंगा ऐसे। आप भी मेरी जगह स्टार लगाइए, यहाँ पर स्टार लगाइए यहाँ पर। अभी मैं आपको सवाल पूरा डिस्कस करूंगा बेटा, रुक जाओ भाई, सब कुछ करवा रहा हूं। एक चीज और करो, एक यहां पर बेटा, हाँ ये ठीक है, ये आपकी जो पीडीएफ है जो मैंने आपको ऑफलाइन में दिया उसमें गलती है, यहां पर ग्यारह लाख लिखा है बेटा, यहां सेवन फिफ्टी कर लो, ट्वेंटी एट लिखा है, हाँ सेवन फिफ्टी करो ये। इस फिगर को बेटा जिनको अभी मैंने कॉपी दिया वो ठीक करो, यहां पर सेवन फिफ्टी है, ये ट्वेंटी एट लाख नहीं है, सेवन फिफ्टी है ये। चलिए मैं अभी आपको पूरा सवाल दिखाता हूं स्क्रीन के ऊपर, कोई दिक्कत नहीं है। पहले आप कंप्लीट क्या करिए, आप सभी मेरे साथ कैश फ्लो स्टेटमेंट का परफॉर्मा तैयार कर लीजिए। करिए, कर रहे हो बेटा पावन नंदा?
हाँ जी सर, कर रहा हूँ।
क्वेश्चन नंबर चार, कैश फ्लो स्टेटमेंट लिखिए। कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग, ये लास्ट सवाल है बेटा आज की क्लास का। Cash flow from operating activity लिख लिया। उसके नीचे लिखिए profit, profit before tax and extraordinary item that is working note number one. ठीक है, लिख लिया। उसके नीचे लिखो एडजस्टमेंट फॉर, सभी जने लिखेंगे, मेरे ऑनलाइन वाले बाल को लिख रहे हो नहीं लिख रहे? स्पर्श लिख रहा है,
यस सर।
पावन नंदा तू भी लिख रहा है
हाँ जी सर।
बेटा। देखो एक एक सवाल कराऊंगा मैं, पूरी शीट करा दूंगा, तुम्हारा हाथ बहुत अच्छे से चलने लग जाएगा, तुम फिर कुंफू की तरह कराटेबाज करने लग जाओगे। Adjustments for non cash and non operating items. उसके बाद आप तीन लाइन छोड़ दीजिए, यहां पर लिखिए अब आप, ये आपका निकल कर क्या आता है, operating profit before working capital changes, ये लिख लिया। उसके नीचे लिखिए add Add decrease in current assets, increase in current liability. बताइए यहां तक सबका परफॉर्मा बन गया कि नहीं बन गया?
Yes sir.
पूर्वी बन गया, हर्षित प्रशीषा बन गया, स्पर्श सिंगल बन गया।
Yes sir.
Yes sir.
उसके बाद यहां पर आपने क्या करना है, यहां पर फिर तीन लाइन छोड़ दीजिए आप, तीन लाइन छोड़ के लिखिए less increase in current assets, decrease in current liability, right Shruti. फिर तीन लाइन छोड़ दीजिए, ये निकल के आपका क्या आता है, ये निकल कर आता है आपका कैश जनरेटेड फ्रॉम ऑपरेशन। फिर आप इसमें लेस क्या करते हो, less provision for tax, provision for tax previous year या टैक्स पेड। बताइए ये बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? बता रहे हैं, अभी बता रहे हैं, सब कुछ कराएंगे। हाँ प्रीवियस ईयर, मेरी बात प्रीवियस ईयर वाला वहां जाता है, प्रीवियस ईयर वाला ये करंट ईयर का वर्किंग नोट नंबर वन में ऐड। बेसिकली जो पेड होता है, ये देख मेरी बात सुन, अभी मैं पूरा सवाल समझाऊंगा, फिर दोबारा बताता हूँ। जब प्रोविजन फॉर टैक्स के बारे में आपको एडजस्टमेंट नहीं दी हुई तो हम ये एज्यूम करते हैं जो करंट ईयर है वो मेड है, जो प्रीवियस ईयर है वो पेड है। P for previous, P for paid, P for previous, P for paid, P से माइनस, पी का माइनस, पी का माइनस, ठीक है, समझ में आ रहा है पार्थ? और तेरा तो नाम ही पार्थ है, तू तो हमेशा ही आउटफ्लो है।
Yes sir.
अच्छा तुम्हारे पूर्वी भी तो है, ये भी आउटफ्लो है, पूर्वी एंड पार्थ, जिनके पी से नाम है बेटा वो आउटफ्लो में याद रखना, नहीं तो उड़ जाओगे तुम वहां। चलिए ये आ गया, चलिए अगले पेज पे बनाइए अब cash flow from, cash flow from investing activity. Sir ये भी बन गई, बन गई, इधर देख श्रुति बन गई। उससे अगले पेज पे बना cash flow from, cash flow from financing activity. Rishit Katyal समझ में आ रहा है? असीम पराशर। उसके बाद क्या बनेगा सर? वर्किंग नोट बनेगा profit before tax, that is working note number one. ये बन गया। अब आपका सिंपली सबका परफॉर्मे बन गए हैं। रिया सेठी बन गए बेटा परफॉर्मे,
Yes sir.
अब आ जाओ आप अपने सवाल के ऊपर। अब देखिए इधर देखिए, बोर्ड की तरफ देखिए, सभी ऑनलाइन बच्चे बोर्ड की तरफ देखेंगे, सभी ऑनलाइन वाले बच्चे बोर्ड की तरफ देखेंगे कृपा करके। सबसे पहले आप ये चेक करोगे कि भाई प्रीवियस ईयर है कौन सा है, करंट ईयर कौन सा है। तो सर इसने तो करंट ईयर पहले दिया है, प्रीवियस ईयर बाद में दिया है। तो आप ऐसे एक, अब आपका देखिए शेयर कैपिटल 580 से क्या हो गया, आपकी शेयर कैपिटल बढ़ गई। जब आपको पता है चेंज इन कॉम्प, मेरी बात सुनो, अब ये बढ़ गई, विच काइंड ऑफ एक्टिविटी, हट, अबे कहीं फंस गई क्या? अब बताओ विच काइंड ऑफ एक्टिविटी, आपको पता है change in composition of equity is covered under financing, कितना आ गया बेटे? 790 में 280 माइनस कर दो, सॉरी 580, 2,10,000 की आपकी शेयर कैपिटल रेज हो गई, तो आपका पैसा आ गया।
Sir two
तो लिखो issue of equity share capital, लिखिए सभी बच्चे फाइनेंसिंग में लिखेंगे issue of equity share capital, लिखिए आप issue of equity share capital. Sir कितना लिख दूं?
Sir two ten.
2,10,000। मेरी बात समझ में आ रही है? ये लिखो वहां पर 2 लाख, श्रुति बंसल समझ में आ रहा है? 2,10,000, कोई डाउट? अब आ जाइए आगे, अब आ जाओ रिजर्व एंड सरप्लस। इधर देखो रिजर्व एंड सरप्लस में एक नंबर पॉइंट लिखा हुआ है, हम एक नंबर पॉइंट को नीचे जाके देखेंगे कि ये एक नंबर का जो ये अमाउंट है इसका पीछे क्या झोल झाल है, राइट। चलिए आप एक नंबर पे चलते हैं हम। ओहो तू कहाँ आ गया? चलिए इधर देखिए, ये अब एक नंबर पॉइंट की तरफ हम जा रहे हैं बेटा। ये हमारी गाड़ी गई एक नंबर पॉइंट के ऊपर। ये आपकी स्क्रीन के ऊपर ये नोट नंबर 1 आ गया श्रुति। इन्होंने बोला surplus balance in statement of P and L. बेटा यहाँ पर एक चीज याद रखो, ये आपकी यहाँ पर ये ऐसे टोटल है बेटा, ये, ये इसके नीचे ये इसका टोटल है, ये, ये एक फिगर है ये देखो, क्योंकि 60 प्लस 60 120, ऐसे ये इसका टोटल है, दो फिगर नहीं है ये। ये समझ में आ रही है बेटा आपको बात? पूर्वी जैन समझ में आ रही है?
Yes sir.
अब आप ये देखिए आपका स्टेटमेंट ऑफ पी एंड एल, ये आपका क्या होता है? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स होता है।
प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 360 से 320 हो गया, यानी कि आपने 260 कमा लिया। और ये प्रॉफिट आपका कौन सा होता है? Profit after tax.
After
लिखिए, अभी एक काम करते हैं, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हो गया, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हो गया श्रुति है, हाँ जी, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हो गया हर्षित।
Yes sir.
उसके बाद एक जनरल रिजर्व, ये जनरल रिजर्व का अमाउंट ये रहा, 60 से आपका 140 हो गया, यानी कि transfer to general reserve 80,000 हो गया। तो दोनों आइटमें लिखिए आप, वर्किंग नोट नंबर वन में लिखेंगे आप। वर्किंग नोट नंबर वन सर मेरा ये रहा, मैंने यहां क्या लिखना है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। कैसे निकाली फिगर मैंने ये सर, कैसे निकाली मैं तो भूल गया। 320 कितना आ गया ये 260। फिर मैं क्या लिखूंगा, add transfer to general reserve कितना, प्लस एटी थाउजेंड। श्रुति बंसल समझ आ गया ये। चलिए आगे सर, हम यहां तक पहुंच गए। ओहो तू कहां जा रहा है, हमारा नोट नंबर वन कंप्लीट हो गया। चलिए sir note number one complete हो गया। पहले नोट को तो उड़ा दिया हमने, अब दूसरे नोट की तरफ चलते हैं। रुको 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 रुको, इरेज कर दें यार इसको, ये शिट, चल भाग यहाँ से। अब आ जाओ, अब आ जाओ। लिखा है लॉन्ग टर्म बोरिंग दो नंबर पॉइंट। अब हम इस दो नंबर को ढूंढेंगे, तो दो नंबर के लिए, और हमको पता है दो नंबर पे गए हम। अबे चल भाई, तू क्यों चल रहा नहीं, तू क्यों हैंग हो गया? हाँ ये हिल गया था ना ये, रुको। चलिए दो नंबर पॉइंट पे लगो। अब यहां आ जाओ दो नंबर पॉइंट। दो नंबर में आपको पता है तीन लाख से आपका डिबेंचर पांच लाख का हो गया, नए डिबेंचर इशू हो गए दो लाख के। अब आपको पता है, इसके साथ मैंने आपको बताया कि यहां पर जो गलती होती है वो क्या होगी, आपकी इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर निकालने में गलती होगी। अब इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर मैं पहले ही निकाल लेता हूं, राइट। इधर देखो बेटा, आपने जो नए डिबेंचर इशू किए थे वो कब किए थे, फर्स्ट सितंबर 2021 में, यानी कि तीन लाख इंटू बारह परसेंट इंटू फर्स्ट सितंबर को आपकी लाइबिलिटी चेंज हुई, फर्स्ट सितंबर को लाइबिलिटी प्रिंसिपल चेंज हो गया, यानी कि अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, पांच महीने हो गए कि नहीं हो गए? तू कौन से सात महीने कह रहा है? हम सितंबर में इशू किए तो हमारा फाइनेंशियल ईयर कब से स्टार्ट हुआ था? अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, अगस्त तक फर्स्ट सितंबर में, तो यहां पर कितने महीने हो जाएंगे ये बताओ? पांच महीने हो गए कि नहीं हो गए? इस पे कितना हो जाएगा? बारह परसेंट सात महीने का हो जाएगा, नहीं हो जाएगा बताओ बच्चों सभी जने, पूर्वी जन यस और नो?
Yes sir.
आपका जो इंटरेस्ट आ रहा है, श्रुति बंसल ने कैलकुलेट करके बताया कि सर टोटल इंटरेस्ट आएगा पचास हजार, टोटल इंटरेस्ट आएगा पचास हजार। चेक करके बताओ श्रुति बंसल ने सही निकाला है? देख मयंक वाली गलती हो गई थी, नहीं हो गई थी?
Yes sir, पचास हजार ही आ रहा है।
और मैं हमेशा पचास हजार, वेरी गुड। अब इसका पचास हजार का ट्रीटमेंट भी सुन लो इधर। ये क्या होगा, पचास हजार फाइनेंसिंग के अंदर ऐड होगा operating and non cash non operating में, और फाइनेंसिंग में माइनस होगा। अभी मैं एक एक करके चल रहा हूं ना, यस और नो?
Yes sir.
चलिए अब आप मेरे साथ लिखिए, पहले तो इशू ऑफ डिबेंचर लिखिए, लिखिए यहां पर इशू ऑफ ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर, दो लाख रुपए आ गया। यहां पर लिखे तो कैश फ्लो स्टेटमेंट हम बना तो रहे हैं, फॉर the year ended लिख लेंगे ऊपर वहां पर। यहां पर क्या होगा, उसके बाद क्या होगा, फिर जैसे ही मैंने क्या लिखा, पूर्वी पी लिखा, पहले मैं यहां क्या करूंगा, ब्रैकेट लगा लूंगा, कितने का, क्या लिखूंगा, paid interest on twelve percent debenture. Pawan Nanda समझ में आ रहा है? और इसका एक इफेक्ट और दूसरा कहां होगा,
हाँ जी सर।
ऑपरेटिंग में। यहां देखो, ये देखिए, यहां लिख दूं मैं बेटा, एड इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर पचास हजार। असीम पराशर समझ में आ रहा है बेटा? अभी तक बताओ, किसी को कोई नहीं समझ में आ रहा तो बताओ। पूर्वी जैन, पावन नंदा,
आ गया सर।
हाँ सर, समझ आ गया।
पार्थ शर्मा, रिया सेठी,
Yes sir.
चलिए आ गया।
आ गया।
आ जाओ आगे, बैंक ओवरड्राफ्ट। आपको पता है bank overdraft is also a financing activity. बेटा आपकी बोरोइंग चेंज हुई है, बोरोइंग चाहे आपकी शॉर्ट टर्म हो चाहे लॉन्ग टर्म हो, बोरोइंग तो बोरोइंग कहलाएगी। अब ये आपका कितना आ गया, फोर्टी सिक्स से कितना हो गया, वन एटी थ्री, वन एटीन सॉरी। तो ओहो अच्छा मैंने गलत, अच्छा मैं प्रोविजन फॉर टैक्स में घुस गया। एक मिनट बेटा, फिर मेरे से गलती हो सकती है, रुक जा रुक जा रुक जा। अरे यार ये वाला ना फोर्टी टू से वन फिफ्टीन तो सेवेंटी थ्री हो गया ना। अरे बेटा कैसे, एक सौ पंद्रह में से माइनस कर, ये ले एक सौ पंद्रह माइनस फोर्टी टू, बेटा सावधानी हटी दुर्घटना घटी, सेवेंटी थ्री, आपका पैसा बढ़ गया, बोरिंग बढ़ गई, तो इसका मतलब इनफ्लो हो गया। तो लिखो proceed from bank overdraft, proceed from bank overdraft, कौन सी एक्टिविटी में लिखूं, फाइनेंसिंग में।
Proceeds from bank overdraft कितना? सेवेंटी थ्री थाउज़ेंड। समझ में आ गई बात? जानवी ढल समझ में आ गया? चलिए आगे आ जाओ, प्रोविजन फॉर टैक्स। आपको पता है प्रोविजन फॉर टैक्स पे कोई भी एडजस्टमेंट नहीं है, हमने पहले ही डिसाइड कर लिया था। अब यहां पे आपकी बात आती है प्रोविजन फॉर टैक्स में, जो आपका प्रीवियस ईयर का होता है ये माना जाता है कि ये पे कर दिया, और जो करंट ईयर का होता है ये माना जाता है मेड हो गया। तो मेड आपका कहाँ आ जाएगा? वर्किंग नोट नंबर वन में ऐड हो जाएगा, कितना? वन एटीन। और ऑपरेटिंग की बेसमेंट में कितना माइनस होगा? Forty six. Is it clear Riya Sethi?
Yes sir.
तो यहां पर देखो, इधर आ जाओ, ये आपका वर्किंग नोट नंबर वन है, ये रहा ऐड प्रोविजन फॉर टैक्स, यहां लिख लो कौन सा होता है, करंट ईयर। कितना था आपका? वन लाख एटीन थाउजेंड, बताओ। और ऑपरेटिंग की बेसमेंट में माइनस करो जो हमने ये किया हुआ था फोर्टी सिक्स थाउजेंड। सर इधर एक बार और करो, इधर देखो बेटा, ओहो ये देखिए, ये श्रुति बंसल बना हुआ है प्रोविजन फॉर टैक्स। यहां पे मैं क्या करूं, माइनस कर दूं, कितना? फोर्टी सिक्स थाउजेंड। बताओ पूर्वी जैन समझ आ रहा है?
Yes sir.
चलिए हमारा सवाल कहां तक हो गया सर? हमारा चार नंबर तक पॉइंट तक हो गया। अब देखते हैं कुछ और तो नहीं रह गया ऊपर, पक्का फिर भी दिखा देता हूं भाई, मेरे ऑनलाइन वाले बच्चे भी तो हैं। पूर्वी जैन देखो यहां तक सवाल आपका हो गया कि नहीं हो गया?
Yes sir.
अब देखिए, अब आ जाओ आपका फिक्स एसेट्स में आ जाओ। फिक्स एसेट्स में टेंजिबल और इंटेंजिबल पांच और छह नंबर पॉइंट लिखा हुआ है, देख रहे हैं सभी बच्चे? असीम पराशर देख रहा है। अब हम पांच और छह को नीचे देखेंगे। मैं तो हमेशा कहता हूं बेटा चरणों में स्वर्ग होता है, चरणों में स्वर्ग होता है। और इसमें मशीनरी के बारे में मुझे कोई भी एडजस्टमेंट नहीं दी हुई। सुनो, मशीनरी के बारे में कोई भी एडजस्टमेंट नहीं दी हुई। तो आपको पता है कि जब हम एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट मेंटेन करते हैं तो ये मशीनरी अकाउंट किस पे होता है बेटा? कॉस्ट पे होता है, राइट। तो ये बताओ आपका 750 से 11 लाख आ गया, इसका मतलब थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड की आपने परचेस कर ली, बताइए यस और नो।
Yes sir.
हाँ जी सर।
और उसके बाद डेप्रिसिएशन आपका 115 से 120 हो गया, तो 5000 का depreciation charge during the year हो गया कि नहीं हो गया? ये कहां हो जाएगा? ये आपकी, ये आपका कितना 350 कहां से माइनस होगा?
Yes sir.
इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में।
इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में
और ये जो 5000 है ये आपका ओए में क्या हो जाएगा?
ऑपरेटिंग एक्टिविटी
ऐड हो जाएगा नॉन कैश नॉन ऑपरेटिंग में।
ऐड हो जाएगा। Yes sir.
कोई डाउट?
No sir.
चलिए लिखिए आप मेरे साथ, सर आप मेरे साथ लिखिए, यहां पर आ जाइए आप। ये जहां हमने इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर लिखा था यहां लिखो add depreciation charge during the year, depreciation charge during the year, during the year कितना? 5000। और इन्वेस्टिंग में क्या लिखोगे? जैसे ही पी लिखोगे यहां पर नेगेटिव लिखो पहले, कितना? 350। क्या लिखोगे? Purchase of plant and machinery, right right. उसके बाद आ जाइए आप इंटेंजिबल एसेट्स 170 से आपका 268 हो गया, परचेज हो गया, कितना हो गया? 1,02,000। बताइए 1,02,000 की परचेज हो गई। इधर देखो 98 हो जाएगा, 98 का आउटफ्लो हो गया कि नहीं हो गया? मुझे लगता है श्रुति बंसल ने मैथ्स को ज़्यादा पढ़ लिया, जिसका मैथ्स का कल प्रैक्टिकल भी है, ये उल्टा सीधा कर देगी कल। हाँ इधर देखो, यहाँ पे कहाँ लिखोगे ये, जैसे यहाँ पी लिखोगे 98 परचेज ऑफ गुडविल। बताइए यहां तक समझ में आ गया, कोई डाउट? आ जाओ, 6 नंबर पॉइंट हो गए हमारे। हाँ जी, अमोर्टाइज तो हुआ ही नहीं ना, परचेज हुआ, या तो परचेज होता या अमोर्टाइज होता, दोनों में से कोई, अगर तब तक सेल ना लिखा होता। हाँ हाँ हाँ, अब आ जाओ, अब आ जाओ, यहाँ करंट एसेट्स आ गया। इधर देखो, आपको पता है current investment is part your cash and cash equivalent, current investment is part your cash and cash. Trade receivable पे आ जाओ, 150 से फोर फिफ्टी, वन फिफ्टी से 440 हो गया, increase in current assets minus हो जाएगा 290, माइनस हो जाएगा 290। सर ऑपरेटिंग में लिखो आप, माइनस हो जाएगा 290। इधर देखो, इधर देख श्रुति, increase in trade receivable कितना आ गया ब्रैकेट में, 2,90,000। जानवी ढल समझ आ रहा है, कोई डाउट? उसके बाद देखो आपका सवाल खत्म हो गया, क्योंकि अगला आइटम तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट है। यस है कि नहीं है पूर्वी?
Yes sir.
अब हम एक एक करके अपने सबसे पहले जिस तरह से हमारी स्टेटमेंट बनी वहां से शुरू करेंगे। इधर देखिए, अब आप ये देखिए, आपको यहां पर देखिए, यहां पर जब तक वर्किंग नोट नंबर 1 नहीं आएगा तब तक आपका गाड़ी चलने वाली नहीं है, और उसके लिए हमने वर्किंग नोट बना रखा है, ये रहा।
ये देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन के ऊपर। ऋषित कत्याल ने बोला सर ये आ रहा है 458, is it clear? Sparsh single clear है ये?
Yes sir.
चलिए 458 अपना वहां लिखिए आप, 458 अपना वहां लिखिए आप। यहां आ गया 458। अभी बताइए operating profit before working capital changes कितना आ गया? 5,13,000। यस और नो? यस और नो? उसके बाद यहां डंडा मार दीजिए, कुछ भी नहीं है। उसके बाद क्या करना है आपको? माइनस करना है 290। ये आपका क्या निकल के आ जाएगा? 223। और 223 में अगर हमने 46 माइनस करा तो आई थिंक 177 आना चाहिए। ये आपका प्लस का आ गया तो क्या लिखोगे? ए। क्या लिखोगे? A, cash flow from operating activity. बता पास शर्मा, ये तरीका ठीक है रिवीजन कराने का?
Yes sir.
पूर्वी जैन आप क्या कहते हो, this method is correct और not?
Yes sir.
Riya Sethi
Yes sir.
बेटा कर लो मेहनत, मेरे सिर पे जो क्या कहते हैं बाल चार बचे हैं उसे बचे रहने देना अगले साल रिजल्ट के लिए, नहीं तो मैं अपने बाल ही नोच लूंगा। मैं बाहर वाले कॉलम में लिखो 177, that is a हो गया, ऋषित ए हो गया। आगे आ जाइए, यहां आ जाइए 350 प्लस 98, क्या लिखूंगा? बी, कैश। मयंक वालिया बता क्या आ रहा है? Cash used in investing activity कितना आ गया? 4,48,000 नेगेटिव। आउटर में लिख दूं तो देखिए ए कितना, ये मेरी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? पूर्वी समझ में आ रहा है बेटा?
Yes sir.
चलिए 448 हो गया ये। चलिए अब आ जाओ तीसरा नंबर सी, कैश कितना आ रहा है? 443 प्लस का, तो क्या लिखूंगा? Cash flow from financing activity, ये लिख दिया मैंने, और आउटर कॉलम में लिख दिया 433। अब मैं क्या करूंगा, यहां पर मैं क्या करूंगा, A plus B plus C करूंगा। श्रुति इधर देख, यहां पे मैं क्या करूंगा, A, A plus B plus C. इधर देख मेरी बात सुन, ए कितना था? 177 ए था, बी कितना था? माइनस फोर फोर्टी एट, और सी कितना था? 433। मुझे नेट बता कितना आ रहा है ये, 160, 162 प्लस का आ रहा है, तो मैं इसे क्या लिखूंगा? Net increase in Increase in cash and cash equivalent. इसमें मैं ऐड क्या करूंगा सर? ऐड कर दो इसमें ओपनिंग, इधर देखो opening cash and cash equivalent. अभी सभी बच्चे जरा स्क्रीन पे देखेंगे, ये बताइए opening cash and cash equivalent कितना था? 60 प्लस 63 प्लस 70 कितना था? 60, 70 प्लस 133। अब आपका ओपनिंग, अ, नेट इंक्रीज डिक्रीज कितना आया था? 160। अगर ये टोटल आपका क्लोजिंग कैश इक्विवेलेंट के बराबर आता है तो इसका मतलब आंसर इज राइट। तो बताइए कितना हो गया? 5 295। अब ये चेक करो ये आपका 295 है कि नहीं है। सभी जने चेक करेंगे स्क्रीन की तरफ।
Yes sir.
रिया सेठी समझ आ गया कि नहीं आ गया? रिया सेठी,
Yes sir.
तो आपको कितना ऐड करना है opening cash and cash equivalent में? 133 ऐड करना है,
Yes sir.
करो। Opening cash and cash equivalent में 133 ऐड करो। Opening cash and cash equivalent में 133 ऐड करो। सॉरी, इसमें opening cash and cash equivalent में 133 ऐड करो। ये टोटल कितना आ गया? इधर देख ऋषित, ये कितना आ गया? 295। अब अपना closing cash and cash equivalent check कर लो, ये इसके बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो यहां क्या लिखोगे आप? Closing cash and cash equivalent. बताओ बेटा, ये पूरा सवाल समझ आ गया? 10 नंबर का हमारा आराम से पेपर हो गया कि नहीं हो गया?
Yes sir.
और इसी तरह मैं अब आपके साथ ये हमारे 25 सवाल है, मैं हो सकता है 25 के 25 ही आपको करा दूं।
Yes sir.
अगर आपसे कुछ हो सकता है तो मेरे पे कृपा करना, अगर कर लो तो बहुत बढ़िया, नहीं तो मैं तो कराऊंगा ही कराऊंगा। तो बेटा आज की क्लास मैं यहीं ओवर करता हूँ। फ्राइडे को, आज फ्राइडे हो गया, मंडे मिलते हैं। और अगले हफ्ते से आपको पता है कि क्लास आपकी मॉर्निंग में हो जाएगी 10 से 12। हाँ, 2 महीने 10 से 12 और 11 पेपर हैं आपके। कोई बात नहीं, जिसका प्री बोर्ड हो।
Sir हमारे स्कूल्स रहेंगे।
अबे भाई तुम्हारे कौन से स्कूल हैं अब?
Sir pre बोर्ड चल रहे हैं।
सर पंद्रह से पच्चीस हमारे स्कूल्स रहेंगे अभी।
Sir practicals.
सर प्री बोर्ड चल।
एक एक करके बोलो बेटा। अरे प्री बोर्ड प्रैक्टिकल के साथ होगा, पी के साथ चलेगा तो भाई जिस दिन का नहीं होगा उस दिन करेंगे, क्योंकि मेरे को नए बच्चे को तो देख।
नहीं सर मेरा कंटिन्यूअस क्लास होगा पंद्रह से पच्चीस तक।
अबे यार चल देखते हैं क्या बनता है यार। चल ठीक है, ओके भाई,
Bye sir, thank
Thank you sir.
bye बेटा।
you.